अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो आप सब, खैरियत से हो। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सऊदी अरब का एयरपोर्ट का रूल एंड रेगुलेशन के बारे में। सऊदी अरब का जो मोस्ट इंटरनेशनल एयरपोर्ट है वो रियाद एयरपोर्ट, दमाम एयरपोर्ट और जद्दा एयरपोर्ट है। तो कोई भी परदेसी भाई छुट्टी या फाइनल एग्जिट पर जाने से पहले सबसे ज़्यादा जो सवाल पूछते हैं वो ये, मैं अपने घर जा रहा हूँ तो मैं अपने साथ कितना सोना लेकर जा सकता हूँ, कितना गोल्ड लेकर जा सकता हूँ, आईफोन कितना लेकर जा सकता हूँ, लैपटॉप कितना लेकर जा सकता हूँ और सऊदी कैश रियाल अपने साथ कितना लेकर जा सकता हूँ। इसके अलावा बहुत सारे परदेसी भाई LED TV Saudi अरब से अपने घर को ले जाना चाहते हैं तो कितना इंच का टीवी वो अपने साथ लेकर जा सकते हैं जिसकी वजह से उन्हें कस्टम पे ना करना पड़े। इसके अलावा पावर बैंक को लगेज में रखकर ले जाना है या अपना हैंड बैग में लेकर जाना है, परफ्यूम या रूम स्प्रे, शैम्पू, क्रीम वगैरह इन सारे सामानों को अपने लगेज में रख कर लेकर जाए या फिर अपना हैंड बैग में लेकर जाए। तो छुट्टी या फाइनल एग्जिट पर जाने से पहले बहुत सारे परदेसी भाई कंफ्यूज होते हैं क्योंकि उनको सऊदी एयरपोर्ट का रूल एंड रेगुलेशन के बारे में मालूम नहीं है। और ये बहुत अच्छा काम है कि सऊदी अरब से अगर आप छुट्टी या फाइनल एग्जिट पर अपने घर को जा रहे हो तो अपने घर को जाने से पहले सऊदी एयरपोर्ट का रूल एंड रेगुलेशन के बारे में जान लेना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है। तो इस वीडियो में मैं आप लोगों को रियाद एयरपोर्ट, दमाम एयरपोर्ट और जद्दा एयरपोर्ट, इन तीनों एयरपोर्ट का रूल एंड रेगुलेशन के बारे में बताने वाला हूँ। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि वीडियो को अब तक आपने लाइक नहीं किया है तो सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दें और चैनल पर अगर आप नया हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर दें क्योंकि इस चैनल पर मैं आप लोगों के लिए इस तरह का इन्फॉर्मेटिव वीडियो लाते रहता हूं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। So hello guys, my name is Zain and you are watching Jain Saudi Vlogs. आप सभी का अपने चैनल में स्वागत है। बहुत सारे परदेसी भाई बकरीद के मौके पर अपने घर को छुट्टी या फाइनल एग्जिट पर जा रहे हैं। कोई रियाद एयरपोर्ट से जा रहा है तो कोई दम्माम एयरपोर्ट से जा रहा है तो कोई जद्दा एयरपोर्ट से जा रहा है। तो आप सऊदी अरब के किसी भी एयरपोर्ट से अपने घर को जा रहे हो तो उस एयरपोर्ट का रूल एंड रेगुलेशन के बारे में आपको जान लेना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप सऊदी अरब से पहली बार छुट्टी या फाइनल एग्जिट पर जा रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जिस वक्त कोई भी परदेसी भाई छुट्टी या फाइनल एग्जिट पर अपने घर को जा रहे हो तो सबसे पहले वो टिकट बुकिंग का काम करते हैं। बहुत सारे परदेसी भाई टिकट को खुद से ही अपने मोबाइल के जरिए बुक करते हैं, लेकिन बहुत सारे परदेसी भाई ऐसे भी हैं जो किसी ट्रैवल एजेंट के जरिए टिकट को बुक करवाते हैं। तो परदेसी भाई को जब टिकट एजेंट टिकट देता है तो परदेसी भाई जिस जगह पर दाग लगा हुआ होता है सिर्फ उस चीज़ को देखते हैं, बाकी टिकट के नीचे में जो लगेज के बारे में डिटेल्स लिखा हुआ रहता है उसके ऊपर नहीं ध्यान देते हैं और इसकी वजह से जब वो एयरपोर्ट पर जाते हैं तो उनको बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम को फेस करना पड़ता है। तो आपके साथ ऐसा ना हो तो इस वजह से जिस वक्त भी आप छुट्टी या फाइनल एग्जिट पर जा रहे हो और टिकट को बुक कर लिए हो, चाहे आप खुद से किए हो या टिकट एजेंट के जरिए किए हो, टिकट को जब आप अपने हाथ में ले तो टिकट को अच्छे से पढ़े और अगर आपको पढ़ना नहीं आता तो टिकट एजेंट से ही आप लगेज के बारे में पूछ ले कि आपके टिकट के ऊपर अगर 30 किलो सामान है तो 30 किलो का दो बैग करना है या सिंगल बैग में रखना है, क्योंकि मेरा दोस्त के साथ ऐसा प्रॉब्लम हो चुका है। वो सऊदी एयरलाइंस का टिकट तो बुक किया था और उसके टिकट पर 30 किलो सामान लिखा हुआ था, तो वो टिकट को अच्छे से नहीं पढ़ा था और 30 किलो का वो दो बैग कर लिया था। दो बैग पैक करने के बाद जब वो एयरपोर्ट पर गया तो एयरपोर्ट पर जिस वक्त वो बोर्डिंग करा रहा था तब उसको बताया गया कि दो बैग अलाउड नहीं है, आपके टिकट पर सिर्फ 30 किलो सामान है और उसके लिए सिर्फ आपको एक ही बैग करना होगा। तो उसको बहुत सारा प्रॉब्लम का फेस करना पड़ा। दो बैग करने की वजह से उसे 400 रियाल फाइन भी भरना पड़ा था। तो आप ऐसा गलती ना करें, जब भी आप छुट्टी या फाइनल एग्जिट पर जा रहे हो तो आप टिकट को अच्छे से पढ़ लें। इसके अलावा बहुत सारे परदेसी भाइयों का सवाल था कि सऊदी अरब से अपने घर सोना कितना ग्राम लेकर जा सकते हैं या फिर कितना तोला लेकर जा सकते हैं। तो मैं आपको क्लियर कर दूं, अगर आप जेंट्स हैं और आप अपने साथ सऊदी अरब से अपने घर को सोना लेकर जाना चाहते हैं, आप 60 या 70 ग्राम तक सोना ज्वेलरी बनाकर अपने साथ लेकर जा सकते हैं। इस पर आपको कोई भी कस्टम पे नहीं करना होगा। लेकिन अगर आप अपने साथ गोल्ड का कोइन लेकर जाना चाहते हैं या गोल्ड का बिस्किट लेकर जाना चाहते हैं तो आप सिर्फ 5 से 10 ग्राम तक ही गोल्ड लेकर जा सकते हैं, जिस पर आपको कस्टम पे नहीं करना होगा। लेकिन अगर आप इससे ज़्यादा का गोल्ड का बिस्किट बनाकर ले जाते हैं या गोल्ड का कोइन बनाकर ले जाते हैं तो आपको इंडियन एयरपोर्ट पर और इसके अलावा सऊदी एयरपोर्ट पर भी कस्टम पे करना होगा। ये रूल सिर्फ जेंट्स के लिए है और लेडीज़ के लिए अलग रूल है। अगर लेडीज़ आपके साथ है वो अपने साथ इससे ज़्यादा का सोना लेकर जा सकती है, उसके लिए आपको कोई भी कस्टम पे नहीं करना होगा, क्योंकि लेडीज़ को ज्वेलरी ज़्यादा पसंद होता है और इस वजह से सऊदी गवर्नमेंट हो या इंडियन गवर्नमेंट हो, लेडीज़ अगर ज़्यादा ज्वेलरी भी लेकर जाए तो उसके ऊपर कोई भी टैक्स उससे नहीं लिया जाता है। इसके अलावा बहुत सारे परदेसी भाई मेरे फेसबुक पेज पर मैसेज किए, मैं अपने साथ नया आईफोन कितना पीस लेकर जा सकता हूँ, अगर मैं एयरपोर्ट पर आईफोन लेकर जाता हूँ तो क्या मुझे कस्टम पे करना होगा। तो मैं आपको बता दूँ कि अगर आप सऊदी का किसी भी एयरपोर्ट से अगर आप आईफोन लेकर जाना चाहते हो तो आप अपने साथ दो नया आईफोन लेकर जा सकते हैं। इसके लिए आपको कोई भी कस्टम पे नहीं करना होगा। इसके अलावा बहुत सारे परदेसी भाई को यह भी सवाल था कि एंड्रॉयड मोबाइल में अपने साथ कितना पीस लेकर जा सकता हूं। अगर आप सऊदी अरब से एंड्रॉयड मोबाइल अपने घर को ले जाना चाहते हो तो आप 4 से 5 पीस एंड्रॉयड मोबाइल चाहे नया हो या पुराना हो लेकर जा सकते हो। इस पर आपको कोई भी कस्टम पे नहीं करना होगा। बहुत सारे परदेसी भाई जो गल्फ कंट्री में काम करते हैं उनका सवाल था कि क्या मैं अपने साथ लैपटॉप सऊदी अरब से इंडिया लेकर जा सकता हूं। सऊदी अरब से आप लैपटॉप बिल्कुल लेकर जा सकते हो, इसके लिए आपको कोई भी कस्टम पे नहीं करना होता है। और अगर आप अपने साथ लैपटॉप को सऊदी अरब से लेकर जा रहे हो, आपका लैपटॉप का वजन होता है उसको भी काउंट नहीं किया जाता है, लैपटॉप का वजन नहीं किया जाता है। इसके अलावा बहुत सारे परदेसी भाई को यह भी सवाल था कि भाई मैं पावर बैंक को लगेज में रख कर लेकर जाऊँ या हैंड बैग में लेकर जाऊँ। तो आपके पास 2 पावर बैंक हो या 3 पावर बैंक हो, आप अपना हैंड बैग में रख कर लेकर जाएं, इसके लिए आपको एयरपोर्ट पर कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। लेकिन अगर आप पावर बैंक को लगेज में रख कर लेकर जाते हो तो आपका लगेज को खुलवा दिया जाएगा, तो ऐसा गलती आप बिल्कुल भी ना करें। सो I hope दोस्तों वीडियो आप लोगों को पसंद आया हो। वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को जरूर शेयर करें ताकि वो लोग भी सऊदी एयरपोर्ट का रूल एंड रेगुलेशन के बारे में जान सके। और चैनल पर अगर आप नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर दें, क्योंकि इस चैनल पर मैं आप लोगों के लिए इस तरह का इन्फॉर्मेटिव वीडियो लाते रहता हूँ। इसके अलावा अगर आप मुझसे डायरेक्ट बातें करना चाहते हैं तो वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मेरा फेसबुक और इंस्टाग्राम का लिंक है, वहाँ से आप मुझसे डायरेक्ट बातें कर सकते हैं।
इसके अलावा वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन हो तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं।